Hello everyone, welcome to Unacademy. चलिए तो डिस्कस करते हैं जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स है अबाउट BARC 2023, राइट। तो देखिए क्या इंपॉर्टेंट अपडेट है बेटा। तो जो पहले अगर आप देखोगे एग्जामिनेशन का जो डेट था, राइट, उसमें चेंज हुआ है। क्लोजिंग डेट ऑफ एग्जामिनेशन उसमें चेंज हुआ है। पहले क्लोजिंग डेट ऑफ एग्जामिनेशन क्या था आपका, फिफ्थ मार्च था, जो कि इलेवेंथ मार्च कर दिया गया है, ठीक है। ये फर्स्ट एंड सेकेंड अप्रैल था। ऑनलाइन जो एग्जाम का डेट होने वाला था फर्स्ट एंड सेकेंड अप्रैल, वो एट और नाइन्थ अप्रैल हो गया है। तो आपके पास एडवांटेज क्या है बेटा, एक वीक और आपके पास अवेलेबल हो गया प्रिपरेशन करने के लिए, ठीक है। तो एक वीक और अवेलेबल हो गया और ये सफिशिएंट है बेटा, क्योंकि हर चीज आप लोगों ने रिवीजन कर रखा है, प्रैक्टिस करना है, राइट। तो सेवन डेज में आप काफी क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप अपना पूरा सिलेबस एक बार अच्छे से रिवाइज कर सकते हैं। क्या रिवाइज करना वो ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर ही रहे हैं, बता ही रहे हैं आप लोगों को कि जो भी आपका क्लास नोट्स है उसको रिवाइज करिए, ठीक है। और इस प्लेटफॉर्म पे ही देखो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का सीरीज चल रहा है BARC एंड इसरो का, वो सब आप देख सकते हैं। सारा प्लेलिस्ट यहाँ पे अवेलेबल है। इंडिविजुअली देखिए digital का, एनालॉग का ऑलरेडी हम करवा रहे हैं, इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स का network कंट्रोल करवा दिया है, सिग्नल भी कंप्लीट करवा देंगे। तो जो नॉन कोर सब्जेक्ट्स हैं, अभी digital और एनालॉग का चल रहा है बेटा, डेली 7 पीएम पे digital यूट्यूब पे चल रहा है और 9 पीएम पे एनालॉग पे चल रहा है। तो हर एक टॉपिक की कवर कराया जा रहा है बेटा, कोई टॉपिक छोड़ा नहीं जा रहा है। तो वो आपके लिए बेटा काफी एडवांटेज रहेगा उन सारे स्टूडेंट्स के लिए जिनका अगर मान लो गेट में अच्छा नहीं हुआ, वो भी अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। तो कंटिन्यू रहना है बेटा। जो गेट का रिजल्ट आएगा तो स्कोर कार्ड अपलोड करने के लिए लास्ट डेट आपका ट्वेंटी फोर्थ मार्च को पहले भी था, अभी भी क्या है, सेम है। फिर क्या है, display of list of candidate shortlisted for interview online application portal, ये ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को जो है अपलोड हो जाएगा। Availability based option on online application portal to select interview slot for qualified candidate twenty fourth April to six May, right. और फिर क्या है आपका सिलेक्शन इंटरव्यू आपका सिक्सटीन मई टू सिक्सटीन जून है। सेवन जुलाई को क्या आपका display of list of candidate finally selected in OCES, जो वन ईयर ट्रेनिंग प्रोग्राम है उसके लिए सेवन जुलाई है बेटा। और last date of selected OCES 2023 candidate desirous of DGFS to give details of MTech admission in in DGFS institute, वो टेंथ जुलाई को आपका आ जाएगा। जो लोग एमटेक करना चाह रहे हैं, तो खासकर इलेक्ट्रिकल वालों को देखेंगे, इलेक्ट्रिकल electronics, तो आप आईआईटी बॉम्बे और आईआईटी मद्रास से जो है एमटेक कर सकते हैं, वो लिस्ट आपको भी दिखाते हैं। Declaration of list of application selection for DGFS 2023 on online application portal, वो फोर्टीन जुलाई है। और कमेंसमेंट ऑफ OCES 2023 seventh अगस्त 2023 है, राइट। तो देखिएगा बेटा ध्यान से, ये रहा आपका। तो जो OCES प्रोग्राम है, ठीक है, दो प्रोग्राम है, कौन कौन से प्रोग्राम है बेटा? एक है आपका OCES, orientation course for engineering graduate and science, यहाँ वन ईयर प्रोग्राम रहेगा ट्रेनिंग के लिए, ठीक है, वन ईयर प्रोग्राम जो five different BARC training school है, राइट, <clears throat> वहां पे आपको कहां मिल रहा है वो देखना है बेटा। फिर एक डीएई ग्रेजुएट फेलोशिप स्कीम है for engineering graduate and physics post graduate, two year program for engineering, तो यहाँ पे आप टू ईयर एमटेक कहां से करेंगे वो देख लीजिए, और ट्रेनिंग कहां पे होगा ये देख लीजिए। तो ये अपडेट आपके पास आया बेटा। तो एमटेक वाले स्टूडेंट, जो लोग एमटेक करेंगे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में ये सारी ब्रांचेज आ जाएंगे, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में electronics, कम्युनिकेशन, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और फिर इंस्ट्रूमेंटेशन, इन सबके लिए बेटा आईआईटी बॉम्बे, वहां से एमटेक की एक अपॉर्चुनिटी है आपके पास, और एक आईआईटी मद्रास है, राइट। चलिए अब देखिए, और जो लोग वन ईयर ट्रेनिंग की बात कर रहे हैं ओसीएस प्रोग्राम के अगर थ्रू जाते हैं तो electronics स्टूडेंट्स आईजीसीएआर कल, कलपक्कम है, यहां आपको भेजा जा सकता है। ईसी और इलेक्ट्रिकल के लिए यहाँ पे आरआरसीएटी इंदौर है, और फिर ये एनएफसी एचडब्ल्यू बी हैदराबाद है, ठीक है। ये ओरिएंटेशन ट्रेनिंग का ऑब्जेक्टिव रहेगा बेटा, ठीक है, जो ऑलरेडी यहाँ पे मेंशन है। अब आ जाइए, तो ये हो गया आपका डिटेल, राइट। तो अब देखिए बहुत सारे स्टूडेंट्स को जो है आ, कई बार बोलते थे सर सिलेबस क्या है, सिलेबस क्या है, तो सिलेबस देख लो बेटा, इलेक्ट्रिकल का एक बार सिलेबस देख लो और electronics का सिलेबस देख लो, ठीक है। ये आप लोग के लिए सिलेबस लेकर के हम आए हैं ताकि सिलेबस कंफर्म हो जाए। electronics के लिए बेटा analogue, digital, micro processor, electronics device and circuit, और फिर measurement and instrumentation, okay, and then control, signal, communication, electromagnetics और इंजीनियरिंग मैथ, ठीक है। तो इंजीनियरिंग मैथ में जो डाउट रहता है आप लोग, इंजीनियरिंग मैथ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। माइक्रो प्रोसेसर आप लोग बोलते हो, माइक्रो प्रोसेसर के क्वेश्चन हम ऑलरेडी करा ही रहे हैं, तो माइक्रो प्रोसेसर भी आपसे पूछा जाता है। electronics वाले, इलेक्ट्रिकल वाले देख लो network है, फिर इलेक्ट्रिकल मशीन है, पावर सिस्टम है, सिग्नल सिस्टम है, इंजीनियरिंग मैथ है, और फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक है, एनालॉग electronics है, digital electronics है, मेजरमेंट है, कंट्रोल है, पावर सिस्टम है, ठीक है। तो ये सिलेबस हो जाएगा इलेक्ट्रिकल का। तो इसमें देखोगे जो भी आपका नॉन कोर पार्ट है, digital, analogue, control, signal, right, okay. तो digital, कंट्रोल, एनालॉग, सिग्नल, ये सारे सब्जेक्ट जो है बहुत डिटेल में आपको यहाँ पे करवाए जा रहे हैं, ठीक है। ये सारे सब्जेक्ट्स आपको डिटेल में यहाँ पे करवाए जा रहे हैं, तो इसका वेटेज काफी रहेगा बेटा। देखो network है जो क्लास में आपको करवा रहा हूँ, network है, सिग्नल है, network है, सिग्नल है, फिर अगर आप देखोगे तो एनालॉग है, digital है और कंट्रोल है। तो ये पांच सब्जेक्ट बेटा। अभी जो डेली चल रहा है digital सेवन पी एम पे और एनालॉग, एनालॉग नाइन पी एम पे स्पेशल पे, वो अटेंड करिए। ऑलरेडी कंट्रोल network हो रखा है, प्लेलिस्ट अवेलेबल है, वहां से आप लोग देख सकते हैं, ठीक है।
और देखिए Unacademy आपके लिए क्या लेकर के आया बेटा, Unacademy एक बहुत बेस्ट इनिशिएटिव लेकर के आया आपके लिए कि आप लोग जो है जो six full length mock test free दिया जा रहा है आपको, ठीक है। फ्री क्या देख रहे हैं, ये 269 जो चार्ज है ये बिल्कुल नॉमिनल चार्ज है बेटा, ठीक है। ये जो चार्ज है देख रहे हैं ना, इससे ज्यादा का तो डेली आप लोग भूजा खा जाते होंगे, है कि नहीं। 269, इस पे भी अगर ये कोड यूज करोगे तो फ्लैट 10% आपको डिस्काउंट मिल रहा है, इलेक्ट्रिकल के लिए भी और electronics के लिए, तो electronics के लिए भी सेम। तो ये हम आपसे बोलेंगे कि इसको जरूर ज्वाइन करिए बेटा, आप लोग इसको जरूर ज्वाइन करिए और ज्वाइन करिए। जो फ्री Mock Test है उसको एग्जामिनेशन पैटर्न के अकॉर्डिंग ही डिजाइन किया गया, जो Unacademy के टॉप Educator हैं, और आपको भी वही फील लेकर के बैठना है, एग्जामिनेशन वाला फील लेकर के आपको वहां पे बैठना है। तो डेफिनेटली आप यहां से काफी कुछ जो है सीखेंगे। और ये फिफ्थ मार्च से स्टार्ट हो रहा है और थर्टीएथ अप्रैल तक, थर्टीएथ अप्रैल तक ये आपका वैलिड रहेगा, ठीक है बेटा। तो इसको मिस नहीं करना है, राइट। और जो लोग 2024, 2025 के लिए प्रिपरेशन कर रहे होंगे फाउंडेशन बैच के लिए, ठीक है, GATE and ESC, GATE ESC और गेट ईएससी और आपका क्या है सिविल सर्विसेज मेंस, वो ज्वाइन कर सकते हैं 2024 के लिए बेटा। 2024 के लिए भी अगर आप ये कोड यूज करते हैं तो वहां पे फ्लैट 10% आपको डिस्काउंट मिलेगा, राइट। और ये अगर देखोगे तो ये सारे फीचर्स वहां पे आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं, राइट। तो बेटा आप लोगों को टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लेना है, उसमें डिले नहीं करना है। 6 Full length टेस्ट है, ठीक है। और वहां पे देखिए कि आपका क्या आ, क्या कहते हैं नंबर आ रहा है, कहाँ किस पॉइंट पे किस टॉपिक पे आप लैक कर रहे हो। अभी टाइम है उसको इंप्रूव करिए, अभी सफिशिएंट टाइम है, इतना टाइम है कि इस टाइम में आप लोग प्रैक्टिस करके रिटर्न क्वालिफाई कर सकते हैं बेटा, ठीक है। तो एक बार रिटर्न क्वालिफाई होगा, फिर उसके बाद से फिर नेक्स्ट स्टेज रहेगा इंटरव्यू के लिए। तो फर्स्ट स्टेज पहले क्लियर करिए, सेकंड स्टेज भी आपका क्लियर हो जाएगा। पॉजिटिव रहना है, पॉजिटिविटी लेकर के इन सारे एग्जाम्स के प्रिपरेशन करते रहिए। जो भी अपकमिंग एग्जाम्स हैं जो गेट के थ्रू नहीं है, राइट, गेट के थ्रू नहीं है, डायरेक्ट उसका रिटन टेस्ट है। अभी जैसे हमने कुछ आपको यहाँ पे क्या कहते हैं ऑलरेडी इस चैनल पे जो है डिस्कस किया था, उसका अपडेट डिस्कस कराया गया था आपको। तो उन सारे एग्जाम्स के लिए भी अगर आप देखोगे तो जो प्रैक्टिस सेशन चल रहा है यूट्यूब पे वो आपका काफी बेनिफिशियल रहेगा, ठीक है। चलिए, तो अगर और कोई इंफॉर्मेशन आता है आपके साथ जल्दी शेयर किया जाएगा, ठीक है। तब तक के लिए bye bye, okay, thank you.